गुरखपूर में रविवार को 24 घंटे के अंदर मात्र दो नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं इसके बाद से जिले में कोरोना संक्रमितों का आकड़ा 2427 पहुँच गया है इनमें 20,990 लोग ठीक हो चुके हैं जबकि मौत की संख्या 360 हो गई है वही जिले में एक्टिव केस की संख्या 77 रह गई है इसकी पुषटी CMO Dr. सुधाकर पांडे ने की है इस संबंद में CMO Chief Dr. सुधाकर पांडे ने बताया रविवार को मिली कोरोना रिपोर्ट में जिले के ग्रामीर छेतर के चरगामा और भठट में एक-एक मरीज मिले हैं सियमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने लोगों से विशे साउधानियों को बरतने की अपील भी की है दोगच की दूरी, मास्क है जरूरी, समाजिक दूरी का करेपालन, अपने और अपने परिवार को बनाए स्वस्त और सुरक्षित सियमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि इस विमारी से बशने के लिए विशे सतक्ता बरतनी होगी क्योंकि इसका वाइरस ठंड में जादा असर करता है, इसने लोगों को भीड़ भार से बसते हुए मास्क का इस्तेमाल करना होगा, जब तक कोरोना की वैक्सीन सभी को नहीं लग जाती, तब तक मास्क ही सबसे बड़ा हथियार है